सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को दिल्ली के कथित शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की जमानत पर रोक के खिलाफ दायर की गई याचिका पर सुनवाई 26 जून तक स्थगित कर दी थी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाईकोर्ट द्वारा जमानत मिलने के बाद रिहाई पर रोक लगाना असामान्य है। हम हाई कोर्ट के निर्णय का इंतजार करेंगे। मुख्यमंत्री kejriwal ने दिल्ली हाई कोर्ट के उस अंतरिम आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी हुई है, जिसके जरिए विशेष अदालत द्वारा उन्हें जमानत दिए जाने के आदेश पर रोक लगा दी गई थी। जस्टिस मनोज मिश्रा और SVN भट्टी की अवकाशकालीन बेंच ने कहा कि इस मामले में दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला 1-2 दिन में आने वाला है। ये बेंच इस मामले में किसी भी तरह का आदेश पारित करने से पहले हाई कोर्ट के निर्णय का इंतजार करेगी। उधर kejriwal की ओर से पेश हुए वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने सुप्रीम कोर्ट से दिल्ली हाई कोर्ट की जमानत संबंधी अंतरिम आदेश रद्द करने और याचिकाकर्ता को तत्काल रिहा करने का आदेश देने का अनुरोध किया। दिल्ली हाई कोर्ट में प्रवर्तन निदेशालय यानी ed ने सोमवार को kejriwal के जमानत संबंधी आदेश को चुनौती देने वाली अर्जी पर जवाब दाखिल किया। ed ने जमानत के आदेश का विरोध करते हुए इसे गैरकानूनी बताया। वहीं kejriwal के वकील ने भी अपना पक्ष रखा। हाईकोर्ट ने ed की चुनौती याचिका पर फैसला सुनाया। बता दें कि इससे पहले ed ने हाईकोर्ट में राउज एवेन्यू कोर्ट द्वारा arvind kejriwal को जमानत देने संबंधी आदेश का विरोध करते हुए इसे अवैध और गलत बताया था। ed ने 29 पेजों के अपने लिखित जवाब में हाईकोर्ट को बताया कि निचली अदालत द्वारा पारित विवादित आदेश पर रोक लगाई जानी चाहिए और उसे रद्द किया जाना चाहिए। ed ने कहा कि अवकाशकालीन जज ने अभियोजन पक्ष द्वारा रिकॉर्ड पर रखी गई सामग्री की जांच किए बिना ही तथ्यों और कानून दोनों के आधार पर अपने आदेश के लगभग हर पैराग्राफ में गलत निष्कर्ष दिए हैं। ed ने कहा कि 2023 के बाद arvind kejriwal के खिलाफ एकत्र की गई नई सामग्री न्यायाधीश ने विचार तक नहीं किया। आपको बता दें, शराब घोटाला मामले में जमानत पर रोक के खिलाफ arvind kejriwal की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, जहां उन्हें अदालत से राहत नहीं मिली है। kejriwal की याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस मनोज मिश्र और जस्टिस SVN भट्टी की बेंच के समक्ष सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता ने कहा कि हाई कोर्ट उनकी अर्जी इसलिए नहीं सुन रहा है क्योंकि ऐसा ही मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। सुप्रीम कोर्ट ने मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि पहले हाई कोर्ट से अपनी अर्जी वापस लें, फिर हमारे पास आएं। कोर्ट ने kejriwal की जमानती रिहाई के आदेश पर अंतरिम रोक हटाने से इनकार करते हुए कहा कि हमें दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार करना चाहिए। जब हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है तो हमारा दखल देना सही नहीं है। हम इस याचिका पर बुधवार को फिर से सुनवाई करेंगे। अदालत में kejriwal की ओर से पेश हुए वकील सिंघवी ने कहा कि जब दिल्ली हाई कोर्ट बिना ऑर्डर कॉपी अपलोड हुए स्टे लगा सकता है तो सुप्रीम कोर्ट भी बिना हाई कोर्ट का आदेश आए उस पर रोक लगा सकता है। इसके बाद जस्टिस मनोज मिश्र ने कहा कि हाईकोर्ट आजकल में फैसला सुनाने ही वाला है। इसके अलावा arvind kejriwal ने दिल्ली हाईकोर्ट में ed के आरोपों पर अपना जवाब दाखिल कर दिया है। उन्होंने कहा कि गोवा चुनाव में पैसा खर्च करने का ed के पास एक भी सबूत नहीं है। ed के पास kejriwal के खिलाफ कोई सबूत नहीं है। उन्हें एक साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। जमानत का लॉलीपॉप देकर के गवाहों से kejriwal के खिलाफ साजिश के तहत बयान दिलवाएंगे। साथ ही आपको ये भी बता दें कि दिल्ली की kejriwal सरकार ने 17 नवंबर 2021 को एक्साइज पॉलिसी 2021 से 22 को लागू किया था। नई पॉलिसी के तहत शराब कारोबार से सरकार बाहर आ गई और पूरी दुकानें निजी हाथों में चली गई थी। दिल्ली सरकार का दावा था कि नई शराब नीति से माफिया राज खत्म होगा और सरकार के रेवेन्यू में बढ़ोतरी होगी। हालांकि ये नीति शुरू से ही विवादों में थी और जब बवाल ज़्यादा बढ़ गया तो 28 जुलाई 2022 को सरकार ने इसे रद्द कर दिया। देश दुनिया के ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें सहारा समय का डिजिटल प्लेटफॉर्म Samay Digital.